तो हलो अब यह जाए नहीं किया सुराई आज में लग रहा है लोग इसी मेरी सब्सक्राइब लगाई शूरज भी आए रखते है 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 हाज ठीक है आप कैसे आप सब गला बैठी गया दा मेरा और अर्दी बहुत जादा बुखार उखार आज़ागा करिए जा सब लोग आज आप में बढ़ा देता हूं बाकिया कि मैंने आज आपको बायो माली के कुश्चन्स भी घेजी थे सब्सक्राइब कर रहा हूं आज अभी मेरी बात ही है तो वह इंजिनियर से सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर रहे हैं कि करवा इस फोन किया है मैं आज सर्वर सर्वर से प्रॉलम है सर्वर दिक्कत है जी हो जाए रभी कल तो नहीं दिक्कत होगी आपको कल तो सही के लाओ कर थे हैं संदीब कर रहे हैं अच्छा चंघ्च कर रहा हुं सब्सक्राइब का इस k मज़ा ही आजएगा मॉप टेस्ट पड़ेगा है अब देखी कर रहे हैं आपको कोश्चन की क्वालिटी में सम्झावता नहीं मिल रहा होगा क्वेश्चन अप्टुर्वाइब क्योंकि यह कोश्चन मेरे खुद के बनवाए हुए ऐसा नहीं कि मतलब मेरा ही टाइप दूसरे से करवाए हैं इसलिए आपको बैसे मतलब यह कुछ लोग जन्रल कोश्चन डाल देतें तो वह जन्रल नहीं अब हम लोग बात करने जा रहे हैं जैसे कि बायो मॉलीक्यूल चेप्टर कवर हो गया लेकिन इसमें कुछ टॉपिक्स दो-तीन में रोंखे थे अप्चों कि तबेख खराब होगी बना तो अब करा देता तो अब इसके लिए तो मैं भी कुछ नहीं कर सकता हूं और क्या कहूं इसके लिए तब तो किसी की भी करता हुआ है फिर भी मैंने सोच आगा आपको पढ़ाओंगा मन मेरा नहीं माना हाला जुतना गला मेरा बढ़िया नहीं शरीर नहीं ताकत दे रहा लेकिन फिर वी तो आपके पेपर हैं इसकी चिंता आप से ज़्यदा मुझ आप ऐगी सबसे पहले क्या होता है हमेंris पंड़ी है अलो चीं तो हमें सीयस परनी और संड़ी verw में अगर हम यह कहें कि किसकी पढ़ने ही तो एसेजनी सीरीज आफ एल्डोज में लिख देता हूँ एल्डोज की पढ़ने एक बात दूसरी बात इसको एक नाम से पेपर में और आ सकती है जिसका नाम है किलियानी फिशर सिंथेसिस बहुत ही इंपोर्टेंट नाम है किलियानी फिशर सिंथेसिस के नाम से भी यह पेपर में आ सकती है आप शीज जो दिया है उन्होंने एक नाम से दिया है किस नाम से दिया है बताओ इनिक्रीजिंग कारवन चेंड की जो लेंथ है ना इनिक्रीजिंग लेंथ अब दे कारवन चेंड आ फैल्डो हेग्जोजन पीटो हेग्जोज के नाम से दिया हुआ बड़ा बढ़िया टॉपिक है इंपोर्टेंट टॉपिक है और खासकर मैं आपको बताओ आपके जारखंड के लिए तो है ही यह जारखंड अब आप सुनके रहेगा जारखंड के लिए तो है ही लेकिन यूपी पीजीटी का भी एक बहुत इंपोर्टेंट यह कोस्टिन है कैसे हम लोग कि लियानी सिंथेस को करते हैं इस चीज को आप समझेगा देखिए सबसे पहले हम क और और शाडीनो उसका जो फार्वूला होता है वो आपका यह होता है यहां लिखा मैने-sk श लिखा है इधर मैं अच लेलेता हूं इधर मै ओष्ये लेलेता हूं यह मैने आपको बताया था कि जब लेप्धेंग एंड पी और अगया ठीव हो गया यहां जोगया स्पेक्ट में अगर देखो तो ओएच गुरूप जो है वो राइट हैं साइड में है तो डी हो गया और ऊपर से देखो गया और यहां पर मैं इसे अरेवी नोज लिखे दे रहा हूं अरेवी नोज अरेवी नाम मैंने दिया अगर आप ध्यान से देखेंगे तो मैं इस पर सीन डाल देता हूं जैते ही मैं इसे पर सूरज अगर लाइन पर है तो सूरज गहिया यह बताओ आपको पता होगा कि यह बाट इदर मूब करेगा यह ओछ हो जाएगा यह रह गया उप तो अगर मैं इन डियक्शन को दो तरीके देखो कितनी प्यार से मैं इसकी चेन की लेंट को बढ़ाऊंगा और आपको समझ में भी प्रॉपर वे में आएगी कोई दिक्कत नहीं आएगी यहाँ पर क्या करना है देखो उपर सीन लगा दे रहा हूं उपर सीन लगा दे रहा हूं धीरे से देखो यह सीन लग गया नीचे चले आईए यहाँ पर ओच हो गया राइट हैंड साइड में यह आपका हो गया बदल गया सिस्टम ही बदल गया इसका हो गया फिर यहाँ प और दूसरा तवीका आपके दिमाग में चल रहा होगी कर हम ऐसा ना बनाके अगर मालो ओच उदर जोड़ दे तो माल लीजी ऐसे भी बन सकता है तीन उपर लग गया फिर इधर एच हो गया इधर ओएच हो गया बस पहले वाले कुछ चेंज करा जहां पर मेरा करसर घुम रहा बाकी हम कोई चेंज नहीं कर रहा है जैसा है बैसा ही बनाएंगे को चेंज जहीं करेंगे नीचे यंनि इतना हिस्ता जो है यहां पर बनाले हम पूरा C, O, H हो गया, यहां पर H हो गया, फिर C, O, H हो गया, यहां C, H हो गया, और यहां O, H हो गया, और यहां C, H2, O, H हो गया यह मैंने इसलिए आपको दोनों चीज़ें दिखाई, क्योंकि जो फॉर्म पॉसिबल है, या तो ऊपर ही तरह जोड़िए, या फर नेचे की तरह जोड़िए, यह दो कंडिशन पॉसिबल हो सकती है अगर आप इसका complete hydrolysis करा देते हैं, इसका complete hydrolysis तो रह जानते होगे, जब भी complete hydrolysis कराते हैं, तो आपको पताएगे, CN group किस में convert हो जाता है, CN group convert हो जाता है, C, O, H में, तो मैं आपको यहां बताना चाहूँगा, कि ऊपर होगे आपका C, O, H, आप किसे का कोई confusion नहीं, इधर था, जयसा था वैसे भणा दीजी, यहां पर H था, अगर आप छेढ़ेंगे तो confusion गल्पी हो जाएगे, इसलिए चेढ़ना नहीं, इस तरीके से होगे होगे होगे, यहां पर H बना दीजी, यहां पर H बना दीजी, यहां पर 3, O, H बना दीजी इसी तरीके सी यहाँ पर भी नहीं छड़ना है CWH बना दीजे यहाँ H बना दीजे, यहाँ OH बना दीजे, यहाँ पर CH बना दीजे यहाँ OH बना दीजे और यहाँ पर आपका C OH बना दीजे, यहाँ H बना ये यहाँ पर OH बनाईए यहाँ पर H बनाईए और यहाँ पर CH2 OH बनाईए यह दोनों Compounds बने हैं यह एक दूसरे के EP मर्स बन गए इसको Compound सपोस कर लेते हैं इसे Compound A माल लेते हैं इसे Compound A माल लेते हैं इस बाले को Compound B माल लेते हैं अगर नोटिस करें तो यहां पर एक चीज आपको जरूर दिखाई जे रहे होगी कि दोनों कंपाउंड जो है कारवन नंबर सेकेंड पर कंफिरेशन में अलग अलग है ये कारवन नंबर वन है ये टू है केल सेब्सक्राइब बढ़ेंगे तो हम दुबारा नहीं लिखेंगे केबल यहां लिखेंगे सी तो फॉर्ज को गरम करेंगे जैसे वाटर को गरम करेंगे तो भाई पानी निकालें गरम करके निकलेगा सकते तो कंपाउंड हमारे पास जो बचेगा वो जहां दो सुरज इस तो मैं डवल वह बचेगा मतलों निकालना है लिखाए देता हूं यहां से और ले लेए लाहां से निकालेंगे निचे से आज पर सब्सक्राइब तो इसका मुसलब है हमारे पास कि यहां पर आपने चौथे नंबर मैंने पहले ही बोल चुका हूं तो चौथे रध्यार में पूरेगा यहां पर हो गया यहां पर आपका स्पीस्टू ओए जितनी मैंने आपको भी पढ़ा दिया इस पे तैयारी पे बिल्कुल भरोसे के साथ आप मेहनत करते रहिए मतलब ज में कि इसता रेड्यूस कराएं खट टोड़ो दीन है यहां पर आप अ तो आपको दिखेगवा ऊपर कंपॉंदि देखेगा उपर टिया दिखेगा लीचे अपर याप है यहां पर आपका OH आगया, यहां पर OH आगया, यहां पर H आगया, फिर एक OH आगया, बन गया, कुछ बना देखा आपको नहीं दिखा, यह आपका CS2 आगया, इस compound का नाम आपको पता लग गया होगा, कि क्या है, यह glucose है, गुलुकोज में भी कौन सा गुलुकोज बन गया, यह alpha position पर D ग इसमें से भी water निकालेंगे, इसमें कुछ नहीं करना है, जैसा उपर वाला वैसे हीचे, बस अपनी category यहां से बदले, जो कुछ नहीं हुआ, यहां पर क्या करना है, C double bond O रख देना है, समझ में आ रहा है सभी को, एक बार हाँ बोलो, तो हमें भी साही लगेगा, यहां पर यहां पर O H आएगा, और पीछे देखना पड़ेगा, क्या है, देखो, अल्टरेट चलना नहीं से वाले ती, सर, जुद्धी एरब नोच का देश्ट्रक्षर बनाये हुआ, पर थाड़ कार्बन पर O H राइट साइड होगा, कि लिए अप्साइड होगा, ने वो सही लिख हाँ H ही आएगा, दो एच है ना, तो यहां पर भी H ही आएगा, यहां पर आप H लिख लीजिए, यहां O H लिख लीजिए, अब उल्टा आज आएगा, कि बताओ यहां पर ऐसे करें ना, H यहां से जोड़ें, क्यों हैं, यह वाटर निकला है ना, हाँ ठीट है, उसके कराओ, एक तो SiO2 निकाल दो, हाइडोजन डाल दो, इसमें 1 H इदर और 1 H इदर, कंपाॉंड बताओ, इहां CH इधर आजाएगा D- हो गया इधर बताओ OH हो गया इधर H हो गया इधर OH हो गया इधर H हो गया इधर आपका CH2 OH हो गया इसे हम लोग क्या बोलते हैं D- या तो इसे D- दी माइनस गलुकोज बोलो या दूसरा नाम इसको हम लोग मैनोस भी बोल सकते हैं यह एक दूसरे की एक मर्स ली माने जाते हैं इसे अधिकतर लोग मैनोस के नाम से भी जानते हैं मैनोस जब आप दी लिखोगे तो यह बात ज्यान लख माद्य को पहले बता दूँ अगर आप लोग इसे लिखते हो डी माइनस गुलुकोज तब तो माइनस लगाना जब दी माइनस गुलुकोज लगाना लेकिंग जब आप इसे मैनोस फॉर्म में डिरेक्ट इसना में डेवल एवल एंड ओस इन मैनोस लेता जाता है यह इसका इपी मर बनता है तो अब यह बताओ कि हमें हाला की यहां पर यह सीखना था कि जो कारवन की चेन है वो हमने बढ़ाई कहते हैं एक दो तीन चार पांच यहां कारव चेक कर गदि तौ आपको एक, दो, तीन, चार पांच छे हिरा पर भी एक, दो, तीन, चार पांच छे यनिकि हमें अगर कारवन की लेंथ बढ़ानी है तो उसके लिए सबसे अच्छी synthesis कौन सी है इसका नाम है इसका नाम से नाम से भी अगर हम लोग पढ़ना चाहते हैं तो इस तरीके से भी हमें ध्यान रखना पढ़ेगा दूसरी आप अपनी भासा में बोलना चाहूं तो इसे चेंड शॉटनिंग भी कह सकते हो कि कि शॉटनिग आफ कि को अब आपके स्लेसित में है तो इंसे कि अब देखो मुझे करना क्या है यहाँ पर मुझे छो लेना देखो यहां से आज का अगया आपका इंपोर्टेंट क्लास बने रहता है कि यहां से मुझे नाम की चिंता है कि नाम आ सकता है कि लियानी सिंथेसिस कहां यूज होती है रफ डिग्रेडेशन कहां यूज होता है यह चीज आ सकती है एक्जाम में इसी लिए हमने इसको अलग करके पढ़ाया जिस्ते कि आपके माइंड पर एक जरूर स्ट्राइक रहे इसको अगर ब्रोमीन वाटर इसके अंदर डाल दो तो जैसे ब्रोमीन वाटर डालेंगे आप यह उपर खट से ती डवलोच में कनवर्ट हो जाएगा तो फिर बासी तो हमने कोई चेंज किया यह नहीं तो जब कोई चेंज नहीं किया तो हम घवराएं क्यों ऐसरी धीरे से कॉपी कर लेते हैं से ऐसे करके हमने कॉपी एक दो टीन चार यह बात ध्यानक न जल्दी वाजीम करें दसकारवन न बना देना कारवन आपको छही बनाने इस बात करें हमने क्या करना है अब हमें क्या करना है देखो यही स्टेप इंपोर्टेंट है बहुत लोग नहीं लोग का होल ट्वाइस किये देखो ऐसे ही तो बनता है तो अगर मैं ऐसा करनू थोड़ देर के लिए से लिए से लिखनू आर पी डवल और यह वाई टू निजबू तो को जिकत तो नहीं मतलब अंदस्टू संधाने की इतना बड़ा कंपॉंड का ट्वाइस कैसे करेंगे कि इतने बड़े कंपाउंड का ट्वाइस नहीं करेंगे इसी हम इसको ऐसा कर रहे हैं अवाज आ रही हुआ है कि वाइस आ रही है तो अब तो हाप लेंगे करना पड़े करना पड़े इसलिए मैं कर रहा हूं अदर्वाइस आप चाहों तो कर सकते होल ट्वाइस मुझे अतराज नहीं कर रहा हूं कि आपको जाधा ना लेना पड़े और यह वैलिड है ऐसा भी नहीं कि मैं कोई इन्वैलिड काम करूं जिससे कि आपको समझ में ना आए यह मैं लिखा अब जैसे ही मैं इसे हीट करूंगा तो आप जानते हो चैल्सियम सॉल्स जब भी गरम किये जाते हैं तो सब्सक्राइब कर दिए यहां से यहां से निकाल दीजिए यहां से चाहिए होगा यहां तो आपको फैरस्फेरिक सल्फेट चाहिए होगा है फी तुए तो फॉर का वाटर एक्वा सल्यूशन और इसके बाद सो दिग्रम कर देना और फुड़ा थैसमें प्रॉक्षाइड परसेंट सब्सक्राइब देता जैसे ड्रॉबमीकल यहां पर आपका क्लियं यहां पर होगे आपका प्राद मिलवा देना इसे वाले को पिछ अनवाट करने यहां पर वेच आपको जिसी रहा है बाइसा जैसे इसंदर्क कापी कर दो करो बद यहां हो यहां से ओंडिया यहां एक हो गया और लास में पीज टू ओए इसको फिर वही बन गया तो पहले था अरेवी नोज करिए वही बना ना अरेवी नोज बन गया जो पहले चुलवात में हमने उठाय था वही कंपाउंड एक दो तीन चार पार्वान का कंपाउंड है यह एल्डो पैंटोस के नाम से जाना जाता है बयरी वरी इंपोर्टेंट रियक्शन फ लेके बैट है तो नोट करने कुए है मैटल आइन जो होता है वो एलक्तोन ट्रांसफर एजिट कर काम करता है तो इंThis reactionrender भी दे ताओ, in this reaction, in this reaction, metal ion, metal ion act as, act as electron transfer agent है, पूछ ने कही दोके से paper में, electron transfer, पूछ भी सकते हैं, पूछ भी सकते हैं, इलेक्टरों ट्रांसफर agent, कौन काम करता है, तो बताना कि metal ion जो है, वो electron transfer agent की तरह भीया काम करता है, इसलिए धान दीजेगा, बहुत ही important reaction है, ठीक है ना, अब बोता क्या है, फिर बोल देता हूं, आपको संधा भी देता हूं, कि actual में जो metal ion बनता है, ये carboxyl, जो free radical है, उसको, उसके OH ग्रुप को capture करके free radical, OH का free radical बनाएगा, और carboxyl कैसे, और क्या कर देगा, उसे hydrate, मतलम बनाएगा, hydrate बनके, जैसे आपने अगर notice किया हो कहीं पर, जैसे ये C double H होता है, देखो, सुर्च नोट करो, देखो, आपने पढ़ा भी होगा, जैसे ये, मैंने H positive बनाया, ये खट से electronic हां पर लाएग जाता है, मैटल आयन ही पैदा करता है, इसी वज़े से कुला process होगा, अन्यथा process रूख जाएगा, तो ये बात आप चलू जहान लखिएगा, important है, exam में आ सकती है, कि इस reaction में मैटल आयन का रफूल का है, मैटल आयन करता चाहा है, तो आप बताना कि मैटल आयन जो है, वो इ दोनों में से कुछ भी नाम दे सते हो, F E N T U N S ले रहा हूं, बोले दे रहा हूं, जो बोल सकते हो, F E N T U N चाहा बोल सकते हो, F E N T U N G आयन को बोलो, को भी दिका दो, F E N T U N S ले बात लोग नाम देते हैं, H 2 O 2 In, इन देहरन को पता सब रहे था लेकिन सोचते हैं उसर कुछ है कर लें आता नहीं आता नहीं याद नहीं रहता है अब हम लोग बात कर लेते हैं एक और डिगरेडेशना है यानि अगली तक तो आपने अल्डो अल्डो एग्जोट को अब रहे चेन को भड़ाया भी ये चेन को घटा आया इसमें एक डिगरेडेशना आप से श्लेबस में नहीं है लेकिर एक डिगरेशन और भी है कि कारवन क कि चेंड को एक मेट्ट से और भी हम लोग कर सकती है और कैसे डिक्रीज करेंगे वह चीज दिए आपको ध्यान लखनी पड़ेगी देखो उसका नाम अगर आपने सुना हो तो होल्ड डिग्रेडेशन का नाम सुना है तो नहीं सुना है कोई बात में फिलाल इसका नाम या तक सकतर वाहर इजान इसका नाम सुना है। कि दो है वहादा बाह। कि डबलू ओ एच लोल्ड डिगर्डेशन है कि जी देश्य है और ये चीज ध्यान रखेगा अब इसमें होता क्या चलो थोड़ा समझा भी देता हूं आपको वैसे असलेरस में नहीं लेकिन अब शुरू हो चुकी तो समझाना अच्छा लगेगा आपको भी समझना है यहां यहां हो ही अपना और यहां लग घोटो कोगों आफिए बाकी नाम पताई है मुझा प्ताने विट नहीं है और अगर हैं एक आफिर में लेक्शन करा लेता हूं यह इकंपांड मैने हेड्रॉक्सिल एमिल रहा जैसे मैं आइड्रोक्सिल गें जैसे मैंने हाइडरोक्सिल ए तो pH-21 and OH हो जाता है और यहां पर आपका आजाता है, pH-OH आजाता है और नीचे compound वही, pH-OH का होल थराइस आजाता और यहां पर pH-2 OH आजाता है, यह चीज हो जाती है, इसको मैं Acetic and Hydroid पर इस्टन करा देता हूं, Acetic and Hydroid का formula सभी को पता होगा, ऐसे भी लिखते हैं, यहां जोड़ा है, यह एक OH यहां, एक OH यहां, जहां-जहां OS यहां जोड़ देगे, H हटाईएगा से भी, H हटाईएगा नहीं हम लिखेगा, तो उपर हो गया CH, जहां क्या हो जाएगा, जहसे करा हैं तो यहां पर भी H2 निकल जाएगा, मतलब उपर CL बैजाएगा, तो यहां पर मैं CL लिख देता हूं, और यहां पर लिख देता हूं, CHOAC लिख, हम अधे हो गए, सब्सक्राइब करेंगा तो कंपाउंड आपके सामने यहां जाएगा यहां पर यहां पर आपका पी एच्टू और साथ में एक एक एच्टू निकाल देना में ड्याउट में रहे जाओ उसके आखिरकार हुआ तो यह सिलेवस में तो नहीं है लेटिन हाँ जानकारी आपको रहे जीसे लेवस में टाइल ही जू है एक है चैन इंक्रीस करना इन दो में से एक पर आप यह मान किशलो कि एकजाम्नेशन 22022 में एकजाम्ने मिलीं तया है एक रेक्शन चाहें यह मिले इन में से रहे नाम पूछे ले चाहें आप से पुछ भी उचेंगे पूछा जा सकता है ध्यान बखेगा आपके स्लेवस का यह था सिस्था लेकिन कुछ चीजें मुझे अपनी तरफ से भी बतानी है मुझे अपनी तरफ से बतानी है जो आपको याद रतमी करेंगी जैसे अगर आप से पुछ मैं अगलाक पूस वक्वॉम उऔर कोग इचलाइकव तन ऊस्थो प्लंधा और कि पूसिंग दूरियु को इच्छा लाइव और Сам फिर्म बदल्ध मेरा Spread बैदी में इंपोर्टेक्ट जी बताए कोई लोग एग लाइकून के होता है तो बुली नहीं पता हूँ कौन बताएगा सुद्धी बताओ दिन दिन पताओ कार्थिक बुली कोई नहीं बुल ला है यह हम भी बुल दिया कोई सब देखे यहां पर एक चीज आपकी और आ रही है एगलाइकून होता है एगलाइकून जो होता है एक नॉन कार्बोहाइड्रेट कंपाउंड होता है जो आर्ब्यूटिन के हाइडूलिस से बंगता है तो यहां लिग देता हूँ इस इस नॉन इस नों कर्भधिड्रेट कंपवड्रेट कंपॉंड नों कर्भधिड्रेट पेट आप आप इंड दो आप आप इन आप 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 है इसे साथ याद रखना इस इहारा भी जरुएज नहीं गया जाया नहीं अब रुटेंगा फार्बुला क्या होता है सिट्वेल्ड है एक श्टीन ओस्टैवल इस ले पर से था आउट है इसे मेरे नोर्ट में है तो यह में आपको बता रहा हूँ इसीफ एच्ट्वेल्ब ओसिस बनता है और साथ में एक कंपाउंड बनता है यह पहताना है इस फैट्रोकुईनोल पहताना जाइच्ट्रोकुईनोल पहताना और यह नहीं पहताना इसे हैड्रोक्षीक्विनों इसे में हथा नाम वह घिएगे यह को हम लोग मुए अगलाइपोन भी वोता है अगलाइकोन के नाम से भी इस ट्रेक्टर होता तो आप नाम नहीं बता सकते लेकर तब पहर नाम दिया गया इसलिए मैं इसे नोट करके सुचा कि आपको बता दूगा कि एगलाइकोन जो होता है इसलिए इन नाम को आपको जिहान लख लेगा दूसरी चीज भी आपको बहुत इंपर्टेंट बताता हूं कि एक फो आपको जरूर पढ़ लेना है जरूर पढ़ने स्लेवस में थोड़ी चीज कभी कभी खुद चीजिए ऐसी उनसे स्लेवस को प्रेश नहीं करती है लेकिन हाँ उसे कोश्चन कहीं कहीं रिलेट हो जाता ह जैसे कि number one is the pulse what is the pulse what is the pulse what is the pulse what is the pulse क्या होता है तो आपको मैं बताना चाहँगा कि अगर मैं glycine को लेता हूं और यहां पकिस्ट्व करता हूं। ऐसा मोलेक्यून जिसके दोनों इन उपर आपकोडिव चार्ज हो इसका हम लोग जानांस ँच्छेह जिसमें अपने का वोल्टाइंट थी आखम तेरा उसे नाम तेंगेनं के जानते कुछ मुटत धेलों है सो अलो हालो हांजी कौन अभी मैं क्लास ले रहा हूँ मैं आप से बाद भी मात करता हूँ ठीक है जफिर एक बाद आप मुझे कॉल कर लिए मैंसेस कर लिए ठीक है तो मैं आपको यह कहना चाहूंगा की इंटर्नल सॉल्ट ऐसा कौन सा कंपांड है जो सूर्ट जी प्रॉपरीटीम्ट खो खोंग थे पाते हैं दो एक हैं को ही इंटर्नल सॉल्ट भी बोला जयाता है इस बात का ध्यार नहीं और जिस pH पर इसको यह ज्यट्राइन का फॉर्मेशन हो ताल कर जा कि आ बोलते में बताओ भड़ा जब पी एक अध्री जट्राइन टेक्स प्रेस इस नोन आज बताईए कि nana तो बुल यह मैंना बन स्वान को मइल सॉना pretend अबसे हैं और फ़िए को अब मूलय बोलते नहीं है तो अब कि आपने मारा गम अफभा दो नहीं कोई बात में नहीं सुना है। जर्डवान का जो फार्मेटन होता है आहेलेशसे का इन्स किक भॉप ये हैं को सुप घुचे है तो इसका इन्स कीषचा जाहिए वुटीनिसे करें यह लिए दो पर देली गुरूप वो एसे डीक में चरकर यह सोगा जो अगरूप पर बेसिक के लिए हो गई अगरूप जो हुआ यह वाला यह यह एस डीक गुरूप मालना जाता है इसमें यह हाथ वात पर प्रोटन डोनर है अभी जुटरायन मनने पर यह यह अच्छिए को प्रोटन डोनरा जाता है यह अच्छिए आपको डिखाई देगा इसके अंदर जोनोगुर है इसमें ल्टा होता है जुकि प्रोटधान डोनर है और यह प्रोटॉन एक्सेप्तर रहे हैं यहाम अल्ली से देलां प्रोटॉन प्रोटॉन यह एक्सेप्ट कर लेता है यह प्रोटॉन एक्सेप्टर है अब लिए यह वह नहीं लगेगा यहां यहां तो वह एश्प्रस गेम जर लेगा अब एक वह ने बोला भी स्टार बना करके मैंने बोला भी था कले का मुझ गवार लिंग निद्ते हो लेट में का व्रमेशन होता है लोग का मुझता है आई-सुर्प प्रोटॉटुॉएषढ लेट इंसिंट्डष बाहं सब्सक् Ukrainer. इसको एडक्र दिजना नोट समी हो पीज एक ट्रीच ट्रूम हो साइग लिए जी लिए तो आधस कमा लाधने के स्लेगा लीव तरहों हुआ the formation of geotrine, geotrine takes place called Iso electromagnetic पॉइंट के नाम से भी जाना जाता है ध्यान रखिए अच्छा एक चीज आपको और बता देना है था हूँ कि अगर कभी कुशन नेचर करता है तो बताना यहां पर मैंने यह बनाया देखो जहां दो एक ग्लाइसीन का मोलिक्यूल या कोई भी अमिन आसे ले लिए दूसरा मैंने ऐसे लिखा तो यहां पर अगर आपने peptide linkage peptide bond का नाम सुना होगा तो यहां पर peptide bond का formation आपको दिखा जोगा कि कैसे formation होगा यहां से आप water को نिकाल देगी जैसे water आप निकाल देए तो water को निकालने के बाद क्या होगा कि दो unit आपस जोड़ जाएं गर दोनों units दिखाएंगी तो जिस इसे बॉन्ड के थूरू जोनों इनित आपस में जो थी होती है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं अभी मैं आपको दिखा भी देना हुआ हमाइड लिंकेज ये पैप्टाइड बॉन्ड के नाम से जाना जाता है तो ये हिस्ता जो आपको मैं वाइड कलर ये रेड कलर से दिखा रहा हो ये इतना है ऐसा आपको दिखता है तो यह आमाइड ये पैप्टाइड बॉर्ण जेके नाम से नाम. अगर इसी के बहुत सारे आं नमबर अब दे मॉलेकूल का दें, नमबर आफ अब यूनिट्स का दें, अब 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 दे नमबर आफ अब आफ इड जाओ, तो पोली पैटाइड चेन वन जाईगी, और पोली पैटाइड चेन को मैं ने लेखूँगा तो फिर इस तरीके प्री यहां पर आज़े फिर्वा सब्सक्राइब करें to सब करते है तों के नहीं को और रीपीट सब्सक्राइब किया सब्सक्राइब प्रोटीन का नाम दिया नहीं होती जब इसके बहुत करे कॉंप्लिकेशन बनते चले जाते हैं तभी बाद में जाके जब प्रोटीन का है लेकर इस्टेकर बनता है तो फिर हाइडरीन बॉर्णिंग होने की संभावना इसी कि मुलने से बनती है जो आपने पढ़ा होगा एलफा हैलिकल स्टेक्चर पूस्टन है यह यह प्रोटीन का बना था यह जो आपको दिखाई रहा है इसके अंदर यहां पर यहां जैता नोगा संभाष द रहा है। यहां आपको इस घ्लड़ा हो रहां इसी को हम लोग बोलते एलफा हेलिकल स्टेक्टर आप दो प्रोटी इसलेवस में नहीं है फिर भी आपको इसले इंडिकेट देता चल रहा हूं कि थोड़ जानकारी आपको रहने चाहिए जूसरी जानकारी यही रहने से यह कॉमन ली कि एक होता है डियने और एक होता है आरह है जानके से दिश्कितव कि थे चरूबलिई है और गृब्तबने चलिए कर दोगें यह अनौत्या को आपको प्ते सबूम आपको पतहरे हुआ अब इन दोनों में पर्च क्या है आपने पढ़ा होगा देखो गशा जहां से दोखो डी एने लिग देता हूं मैं और यहां पर मैं आ रहे लिग दोता हूं अगर मैठ वाले लोग है तो भूल जाते हैं तो मेरे याद करने तक सबस्क्राइब आया है मैं लेहां दोगा अधनान सामी गए थे अधनान का मतलब हो गया एडेनीन अधनान का मतलब क्या होगा एडिमीन और यहां हो गया साहे तो सिंग बढ़ बोलो गुद एक गुर्णी और इसके बाद थाई नहीं अब पूचो पहां गया तो अधनान श्यामी जाये श्युरसी नूटन है इस अधिनीन हो गया तो अगर आपको जानकार यह कौन सा प्रिमिडीन है तो मुझे अगर आप बता देने तो अच्छा है अगर इसमें प्रिमिडीन बेस होता है जल्द से अगों से प्रिंइन और गॉनीन यह दोनों और गॉनीन यह दोनों जो होते हैं यह प्यूरीन बेस में आते हैं आदेनीन और गॉनीन बचे वब बचे गवे तब चले जाते हैं यहां पर साइटोसीन लिख लूँ थाइमीन लिख लूँ इस बात का जहां दीएगा यह इंपोटेंट है और सुच्छा जा सकता है जनरल कॉमन किसी भी एक्जामपल में ऐसे नहीं पूछ लिया जाएगा आपके आपके नहीं पूछा जाएगा लेकिन हाँ कहीं बड़ी आपको मुहिनत चोड़ी ज्यांधा इस भी करनी पर सकती कि कहीं चुर्ट पूर कुछ नौलिज ये मद्ब सामान ने घ्यान ने कहीं प नहीं बड़ा होगा कि वह बड़ा है नहीं बड़ा है तो ये चीज मैंने आपको बताई अब दैनन बताओ कि अभी भी कुछ मैने खोला है जो आप कह रहे हैं तेकि सब्सक्राइए नहीं तुम्हेंने आपकी बास रत्ती पूरी क्या आपको शूटता हुआ लग रहा है कि अगर कोशी जैसी लगे आपको पिसरी बता देते हैं तो मुझसे बेफिकर होगे कहिए घवडाई ये विल्कुल नहीं बताऊंगा देरू बताऊंगा लेकिन सब्सक्राइए कि पहले आप थोड़ा पढ़िये समझे परिये उसके बाद प्रापर यह वाली पीडियेफ अब रभंची की इस वाली पीडियेफ को मैं आपके गूरुके अभी के आपको बेजें उनको पढ़िये प्रेक्सिस बढ़िया करने को पर दोन आप बहीं ऐसे इसे लिए से देए इस इस ट्रस्थर और गुलो को देए प्रॉट्न हमें चरहिए अटाट चाहिए पीडिये में युल्याइव वैक्तिशंडों आपको प्रॉटात प्रॉट्ष मिलें खेंब जूर को फिरे चाहिए अनि जिए वाली थे दो वालीए और जिलेए तर प्रिश्टर नहीं है एक्ट्ट्र में चाहिए कि जैसे अब फिर्स बोलू जो नोस में लगेगा अगर कुछी जहती बड़ी मगें देखूंगा कुछ लगेगा और बंदा में चोनता नहीं मेरी आलत में ठीक है और दूसरी चीज़ आपको बताओं कि आप इसको पूरी जिसनी प्रॉपर विमें सॉल्व करके देखिए आधी खाली न बैठेता करिए रोज पढ़े आप सो कोश्चन करिए किसी भी हालत में किसी भी हालत मे करें सो कोश्चन करिए तब काम चलेगा हमें अथा सोचे कि बिना सो कुश्चन के काम चलेगा तो नहीं चलबाए रहा इसलिए सो के सो कुश्चन पाड़े करिए वाकि मैं अभी आपको भर सबर सारा मेटरा भी आपको भेज़ता हूं ठीक है और तुरुछ बोलो कि इस टापिक होगे रखते हैं कि उसको कैसे करें हैं कि आधा रही है कि हासर कह रहे हैं कि कुछ कोश्चन में डाउट आ जाता है सौल करने के बाद तो उसके लिए क्या किया जाता है तो आप हमें अभी किसी दिन आप कर्शनली मुझे बोली तो मैं आपको समय देजू और करने कि आप हम नहीं कि आप मुझे दिख्रस करें ताफ करें कीसी अजयों शर्द मनांगे तुछ में दस क्कुस्चिन होंकर जिसना डाउट वगयरा होता ही नहीं है घ्र कि अ कि